हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं। मैं अनिल कुमार यादव, सूरज। भाग टू, तीन सदिश का गुणन। जैसा कि class 12th के लिए वीडियो बनाया जा रहा है, तीन सदिश का गुणन के बारे में, product of three vectors. ये product of three vectors जो बनाया जा रहा है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसके बारे में फुल डिटेल्स जानने के लिए भाग एक को देखें, क्योंकि भाग एक में तीन सदिश का गुणन के फॉर्मूले को बताया गया है। यदि आप उसको नहीं देखें तो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ कि आप अच्छे से समझ में नहीं पाएंगे। तो अच्छे से समझने के लिए आप पहले भाग को देखिए। पहले भाग को देखने के लिए क्या करेंगे, डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पे लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक कीजिए और वीडियोस को देख लीजिए। चलिए भाग टू देखते हैं, इसमें क्या बताने वाले हैं। इसमें हम क्वेश्चंस को बताना शुरू कर देते हैं। तो सबसे पहले हम आपसे ये कहेंगे, यदि आप हमारे वीडियोस को शेयर करते हैं तो करिए, नहीं करते हैं तो किसी न किसी को शेयर जरूर कीजिए ताकि लोग देखें और आप भी देखें। मैं हमेशा यही कहता हूं, आप दूसरों की भला कीजिए, आपका भला हमेशा होगा। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। तो क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे दिया गया है, ये है question number one, C dot A cross B की सरलतम मान ज्ञात कीजिए। मतलब इसका मान हमें बताना है, जबकि ए का मान ये है, बी का मान ये, सी का मान ये। तो पहले हम सिंपल क्वेश्चन से उठाकर बताते हैं, क्योंकि आपको पहले समझ में आ सके। यदि आपको समझ में आ जाएगा तो आप बड़े से बड़े क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हैं। देखिए दोस्त, यदि आप हर किसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो सबसे पहली चीज है मैथ में कंटिन्यूटी बनाए रखना। यदि आप कंटिन्यूटी मैथ को सरल करते हैं तो हर क्वेश्चन को आप लगा सकते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को बताते हैं। इस क्वेश्चन को बताने से पहले हम यहाँ पे कुछ बता देते हैं आपको। समझ लीजिए ये क्या है। देखिए A dot B cross C आ गया, तो इसको हम लिखते हैं ए बी सी, मतलब पहला डॉट और क्रॉस, तो इसको ए बी सी। यदि यही चीज ऐसे रहता है तो इसको लिखेंगे बी सी ए, जैसे रहेगा उसके अनुसार ये लिख सकते हैं। यदि इसी चीज को करेंगे C dot A cross B, तो इसको क्या लिखेंगे, सी ए बी, ये लिख सकते हैं। लेकिन यदि इस चीज को चेंज करेंगे, जैसे यहाँ पे बी ए करेंगे तो माइनस चिन्ह का लगाना पड़ेगा। ये क्लियर है, ये चीजें आपको समझ में आ जाएगी। चलिए ये चीज तो हम बताने जा रहे हैं, लेकिन हर किसी में vector लगा लीजिएगा। यहाँ पे हम vector नहीं लगाए हैं, हर किसी में vector आपका लगा होना चाहिए।
तब ये सही माना जाएगा। हम यहाँ पे सारे को नहीं लगा रहे हैं, आपको बस बता रहे हैं, आप क्लियर कर लीजिएगा। एग्जाम में हर किसी को vector लगा के ही दिखाइएगा। चलिए इस क्वेश्चन को बताते हैं। C dot A cross B ये है। अब देखिए इसमें इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हमने यहीं पे बताया है C A B, C A B ये हो गया। मतलब सी ए बी का मान सारणी के रूप में लिखना है। तो सबसे पहले ये सारणी बनाएंगे। सारणी जैसा कि आप चैप्टर नाम सुने होंगे, सारणी तरह से बनाएंगे, लेकिन आव्यूह में हल करेंगे। ये आव्यूह टाइप में हल करते हैं, सारणी में नहीं, आव्यूह में हल करेंगे। पहले सी का मान लिखेंगे। सी का मान क्या है, one minus two seven, one minus two minus seven. फिर ए की वैल्यू, ए का गुणांक है five minus four one, five minus four one. अब बी का गुणांक देखेंगे, माइनस फोर थ्री और माइनस टू, ये हमने मान लिख लिया। अब लिखने के बाद क्या करना है, जैसे आव्यूह को सरल करते हैं, मॉड ए निकालते हैं, सेम उसी प्रकार से इसको हल करना है। पहले वन को कॉमन करेंगे तो इसका मल्टीप्लाई करेंगे, चार दूनी के आठ माइनस तीन, ये हो गया। फिर इसको लेते हैं तो माइनस होता है ऑलरेडी और ये माइनस ऑलरेडी है तो प्लस टू हो जाएगा। ये छोड़ देते हैं तो पांच दूनी के दस लिखेंगे माइनस दस, फिर बीच में माइनस होता है और इसका गुणा करेंगे तो माइनस ऑलरेडी है, प्लस हो जाएगा फोर। अब इसको लेते हैं प्लस सेवन से, लेकिन यहाँ पे माइनस सेवन ऑलरेडी है, सेवन। इसको छोड़ देते हैं तो पांच तीन के पंद्रह और चार चौके सोलह, तो माइनस सोलह। अब इसको क्या करना है, कैलकुलेट करना है। चलिए कैलकुलेट कर लेते हैं। तो आठ में से तीन के पांच, पांच एकम पांच, ये हो गया माइनस छः, दूनी के बारह, माइनस बारह, ये माइनस वन प्लस सेवन हो जाएगा। अब इसको हल करेंगे तो आ जाएगा आपका जीरो। ये हो गया इसका आंसर। तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये कैसे होता है। इस चीज को आव्यूह के नियम से आप हल कर सकते हैं अच्छे से। हमें उम्मीद है पहला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन से बताना शुरू कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, यदि ए की वैल्यू ये है, बी की वैल्यू ये है, सी की वैल्यू ये है, तो इसका मान हमें बताना है। तो हमने पहले ही बता दिया था, इस तरह से आएगा तो इसको क्या लिखेंगे, A B C, A B C, ये हमने लिख लिया। ठीक, अब क्या करना है, ए का गुणांक, बी का गुणांक, सी का गुणांक आव्यूह के रूप में हमें लिख लेना है। ये हमने आव्यूह बना लिया। अब इसमें ए का गुणांक क्या है, one minus one minus six, इसका गुणांक ए का। बी का गुणांक वन माइनस थ्री और फोर, सी का गुणांक टू माइनस फाइव थ्री। ये सिंपल सा मेथड है, बस रख लेना है और इसके पहला को कॉमन करेंगे तो इसका मल्टीप्लाई करेंगे इन दोनों का, थ्री थ्री का इसका, तो ये हो जाएगा माइनस नाइन और ये हो जाएगा प्लस बीस। ये तो आपको समझ में आता होगा क्योंकि ये आप कर चुके हैं आप में। फिर यहाँ पे इसको कॉमन करेंगे प्लस वन, ये छोड़ देंगे चार दूनी के आठ, ये छोड़ देते हैं चार दूनी के आठ और तीन एकम तीन, इसको ले लेते हैं माइनस सिक्स को, तो ये छोड़ेंगे माइनस पाँच और प्लस छः, ये हो गया। अब इसको सॉल्यूशन करेंगे और अच्छे से सॉल्यूशन करेंगे, आपको करने आ, आ जाएगा, इतना तो आप कर ही सकते हैं। इसको सॉल्यूशन करेंगे तो वो आ जाएगा जीरो। इस तरह से भी सेकंड क्वेश्चन को आप सरल कर सकते हैं। तो हमें उम्मीद है ये छोटे छोटे क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे अच्छे से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बताते हैं, थोड़ा इससे लॉन्ग, चलिए वो क्या है बता देते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन समझ लीजिए, सिद्ध कीजिए कि A plus B, B C plus A, यहाँ पे सभी पे vector लगा रहेगा, हम यहाँ पे थोड़ा ध्यान नहीं दे पा रहे हैं, आप ध्यान दे दीजिएगा। ये vector लगा हुआ है A plus B, B C plus A बराबर सिद्ध करना है ए बी सी। तो सिंपल सा मेथड है, हमने क्या बताया, इस तरह से आता है तो कैसे लिखते हैं, पहले को डॉट दूसरे दोनों को क्रॉस। तो चलिए वही चीज करेंगे, ए प्लस बी डॉट लगाएंगे इन दोनों को क्रॉस के रूप में, सी प्लस ए, ये हो गया। जैसे कि हमने पहले ही बता दिया था, पहले को डॉट के रूप में और इन दोनों को क्रॉस के रूप में लिखते हैं, ये हो गया। अब देखिए ए क्रॉस बी, सॉरी यहाँ पे ए प्लस बी, यहाँ पे डॉट। अब इन दोनों को अलग अलग क्रॉस के रूप में लिखना है, B cross C plus B cross A. दिख रहा है यहाँ पे सिंपल मेथड, एक बार बी क्रॉस सी और एक बार बी क्रॉस ए। फिर इसके बाद अब ए डॉट के साथ इसको लेते हैं और एक बार ए बी डॉट के साथ इसको लेते हैं। कैसे, चलिए देख लीजिए। देखिए पहले ए को लेते हैं, A dot B cross C पहले को ले लिए, फिर plus A dot B cross A दूसरे को ले लिए, ए डॉट पहले को, फिर प्लस लगाकर ये वाला प्लस ए डॉट दूसरे को ले लिए। अब इसी तरह बी को लेंगे, plus B dot B cross C, फिर प्लस लगाएंगे, फिर B dot B cross A, B dot B cross A, ये हमने कर लिया। अब देखिए A dot B cross C को हम क्या लिखते हैं, ए बी सी लिखेंगे, ए बी सी प्लस इसको लिखेंगे A B A, A B A. Simple ये समझ में आ रहा होगा, नहीं समझ में आएगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर करिएगा। इसको लिखेंगे B B C, B B C, अब ध्यान दीजिएगा, हर किसी भी vector होगा, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे हम ध्यान नहीं दे रहे हैं, हर किसी भी vector होगा आप लगाते चलिएगा। फिर इसके बाद plus B B A, B B A, ये हो गया। हमने पहले ही भाग में बताया था यदि दो सदिश आपस में बराबर होंगे तो उसका मान जीरो। देखिए ए ए आ गया बराबर ये जीरो हो गया, ए बी सी प्लस ये हो गया जीरो, प्लस ये भी जीरो और ये भी बी बी मिल गया, ये भी जीरो। दिख रहा है आपको सब जीरो, क्या मिल गया ए बी सी। ये हमारा प्रूफ हो गया। इसको लिखेंगे राइट हैंड साइड। ये सिंपल सा मेथड है, कुछ करना नहीं है, बस इतना आपको समझ में आ गया होगा। तो नेक्स्ट भाग को जरूर देखिए क्योंकि नेक्स्ट भाग इसके आगे का वीडियो बनाया गया है। तो कमेंट बॉक्स में हमें पहले बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। यदि आपको समझ में आ रहा है तो नेक्स्ट पार्ट बना देते हैं, यदि समझ में नहीं आ रहा है तो कुछ इन्फॉर्मेशन बताते हैं जो UP Board में आने वाले हैं या किसी भी बोर्ड में आने वाले हैं। तो कमेंट बॉक्स में पहले हमें बताएं कि आपको इसके आगे का वीडियो चाहिए या नहीं। यदि आपको कमेंट बॉक्स में लिखते हैं तो मैं इसके सारे वीडियोस टोटल एक तरफ से भाग बाई भाग बनाकर दे दूंगा। Thank you, thank you for watching my videos.